નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ અંતરંગ. આજે એક એવું વ્યક્તિત્વ કે જેને મળવાની મને પણ બહુ ટાઈમથી ઈચ્છા હતી અને મને લાગે છે કે એક એક એવો અવાજ કે જે અવાજ આજે ઓળખ બની ગઈ છે. જીવનમાં અનેકો પ્રસંગ એવા આવે જ્યારે એ પ્રસંગોમાંથી ઉભરીને એ વ્યક્તિ પોતે કેવી રીતે બહાર આવે છે એની ઘણી બધી મોટિવેશનલ વાતો સાંભળીને ઘણા લોકોએ પોતાની મનમાં રહેલી જે અસમંજસતા હતી એ પણ દૂર કરી છે. સો એક એવા વ્યક્તિ, એક એવું વ્યક્તિત્વ વિજય વિક્રમ સિંહ આપણી સાથે છે. વિજયજી, આપકા સ્વાગત
सर बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत गर्वान्वित महसूस कर रहा हूँ कि आपके शो पे मैं आया हूँ। उस शो पे जिस पे इतने गणमान्य लोग आ चुके हैं including Jagjit Singh ji.
है. Thank you sir. और हम भी बहुत ही अपने आप को खुशनसीब महसूस करते कि आप जैसे लोग इस शो में आते और इस शो की शोभा बढ़ाते हैं।
Thank you sir.
Vijay ji, पहले तो मैं ये विजय विक्रम सिंह ये इसलिए पूछना चाहता था कि सही नाम क्या है? विजय जी कह के मैं आपको पुकारूं या अ, सिंह साहब बोल के हूँ या क्या क्या बताते हैं क्या लोग आपको कैसे कह के पुकारते हैं?
<laughs> अच्छा। जी नाम की एक बड़ी मज़ेदार कहानी है।
जी।
हम लोग राजपूत हैं उत्तर प्रदेश से और हमारे ग्रैंडफादर को बड़ा शौक था कि बच्चों के बड़े नाम होने चाहिए।
हम्म।
उनमें उनको मुझ में बहुत राजपूत अपना दिखता था कि ये खून मेरा असली है, ये आगे लेके जाएगा राजपूत।
हाँ।
तो मेरा नाम रखा था उन्होंने वीर विक्रम बहादुर सिंह राजपूत।
वीर विक्रम बहादुर ओके।
विक्रम बहादुर सिंह राजपूत। ये सारा राजपूताना नाम में ही झलक जाए कि आदमी नाम सुन के ही डर जाए।
जी।
नाम सुन के डर गए स्कूल वाले जब एडमिशन के लिए गए तो उन्होंने कहा भाई इतना लंबा नाम नहीं चलेगा, छोटा करिए।
जी।
तो उन्होंने छोटा करके भी विजय विक्रम सिंह कर दिया। सिंह हमारी कास्ट है। विजय तो विजय मतलब विजेता। विक्रम जो है पुराने ज़माने में जो चक्रवर्ती राजा होते थे वो विक्रम टाइटल रखते थे, तो उसका भी मतलब यही होता है कि विजेता।
हम्म।
तो इस लिहाज से हमारा नाम विजय विक्रम सिंह है। आप मुझे विजय भी बुला सकते हैं, विक्रम भी बुला सकते हैं और इंडस्ट्री में मुझे वीवीएस बुलाते हैं।
ओके।
तो जी जी
अच्छा, VVS VVS Vijay Vikram Singh VVS.
जी
Vijay ji, नामकरण की तो बात बता दी, <clears throat> बचपन की बातें करते हैं क्योंकि जवानी की बातें आपने बहुत की है, बचपन की बातें बहुत कम की है।
जी जी जी
तो बचपन में इस विजय को विजयी और विक्रमी जो नाम दिया गया था, तो क्या उसी तरह से आपका बचपन था या स्कूल में कैसे थे?
जी जी जी।
डांट होती थी, पनिशमेंट होती थी, शरारती थे या ओबीडियंट थे?
जितना डिसिप्लिन मैं जीवन के फ्रॉम the age four, चार साल की उम्र से लेकर तकरीबन बारह साल की उम्र तक जो डिसिप्लिन मेरा था आ, वो आज तक नहीं पैदा हो पाया है।
ओके।
और क्लास में मैं पहले तीन स्थानों पर रहा करता था और मुझसे उम्मीदें इतनी ज़्यादा थीं कि एक बार लगातार तीन बार थर्ड आ गया था क्लास में तो बहुत मार पड़ी थी मेरे ग्रैंडफादर से कि तुम क्या कर रहे हो।
ओ ओ ओ। सो क्लास चार तक,
क्लास सेवेंथ तक।
सेवन्थ तक। तो साथ में क्या हुआ सेवन्थ के बाद?
जी, सेवेंथ। सेवेंथ के बाद मेरा एडमिशन एक बहुत बड़े स्कूल में कराया गया, बहुत उम्मीदों के साथ।
हम्म।
उस स्कूल में जब हम पहुँचे तो I got expose to lot of things. बहुत सारी चीज़ों से मेरा पहली बार पाला पड़ा। Co curricular activities, drama, sports.
हम्म। हम्म।
Sports में मैं शुरू से ही एक्टिव था, लेकिन वहाँ सहूलियतें मिलने लगी और मेरा रुझान उस तरफ ज़्यादा बढ़ गया।
हम्म। हम्म।
इतना ज़्यादा बढ़ गया कि क्लास एट्थ के हाफ ईयरली एग्जाम में मैं सारे सब्जेक्ट्स में फेल हो गया, सारे सब्जेक्ट्स में फेल हो गया।
ओ, ओ।
तो सेवेंथ तक अपने नाम को मैंने जस्टिफाई किया और एट्थ में आते आते उसकी नैया डुबो दी मैंने।
तो विजय जी, यहाँ यहाँ एक बात थोड़ा हटके भी हम करते हैं कि आज के पेरेंट्स, आजकल के पेरेंट्स, क्योंकि आप भी दो अ, आपके चाइल्ड है, चिल्ड्रन है, दो चिल्ड्रन, तो आजकल के पेरेंट्स जो सोचते हैं कि ऐसी स्कूल में मैं रखा रखना है कि जहाँ पढ़ाई तो करवाते हैं लेकिन साथ में एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी भी करे, तो क्या वो भी विजय विक्रम सिंह जैसा होने का चांस नहीं है?
जी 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 बिल्कुल, दो बच्चे हैं। जी जी जी
क्योंकि अगर चार सात तक बच्चा अच्छा पढ़ता है और जैसे स्कूल बदल दी क्योंकि वो स्कूल में ज़्यादा एक्स्ट्रा एक्टिविटी करवाते थे, तो ये भी मैं मैं एक अलग तरीके से जानना चाहता हूँ कि एक पेरेंट्स के तौर पे क्या सोच होनी चाहिए और क्या है आपकी?
जी। जिस स्कूल में मैं गया वो बिल्कुल सही प्लेटफॉर्म था, मैंने उस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल ठीक से नहीं किया।
ओके।
आ, मैं एक तरफ रुझान मेरा ज़्यादा हो गया, लेकिन ये ये भी इंडिकेशन था जो हम उस समय नहीं समझ पाए, क्योंकि नाइन्टीज़ की बात कर रहा हूँ मैं।
हम्म।
नाइन्टीज़ में इतनी सोच डेवलप नहीं थी, या तो आप इंजीनियर बनते थे या डॉक्टर बनते थे, पढ़ाई सुप्रीम थी।
हम्म। हम्म।
क्लास एट में जाने के बाद जब इस तरह की चीज़ें मुझे मिलने लगी और मैं उनमें खो गया और एक्सेल करना, बहुत अच्छा किया मैंने, मैं हाउस कैप्टन रहा पाँच साल, मैंने ड्रामा बहुत अच्छा किया, तो ये कहीं ना कहीं एक, एक इंडिकेशन था कि मेरा रुझान उस तरफ है और मुझे उस तरफ जाना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कभी ये सोच आई ही नहीं क्योंकि वो माहौल नहीं था।
हम्म।
मैं कानपुर से आता हूँ, हमारे शहरों में या तो आप इंजीनियर बनते हैं या डॉक्टर बनते हैं थे उस समय।
हम्म। हम्म। हम्म।
इवन एमबीए भी वो लोग करते थे जो इंजीनियर डॉक्टर नहीं बन पाते थे।
हम्म। ऑलराइट।
तो हमने कभी सोचा ही नहीं कि ये इतना अच्छा प्लेटफॉर्म हमें ये दिखा रहा है कि हमको इस तरफ जाना चाहिए।
हम्म।
और दूसरा, मैंने पढ़ाई नहीं की, इसमें ज़्यादा खो गया, इसमें मेरी कमी थी।
ओके।
एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ बहुत ज़रूरी हैं। ओवरऑल आज जो मैं हूँ, जो मैं कर रहा हूँ, वो इसीलिए कर पा रहा हूँ क्योंकि मैंने एट्थ से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक उस स्कूल में पढ़ाई करी। उसने मेरी क्रिएटिविटी को एक मंच दिया।
हम्म।
और जो मैं गिरा हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम में तो मैं संभल भी गया फाइनल एग्ज़ाम्स में।
ओके।
बयालीस की क्लास में एट्थ रैंक आई। तो जो पहले सात क्लासेस तक फ़र्स्ट थ्री में रहता था, एट्थ आ गया, लेकिन फिर भी टॉप एट में था मैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर नाइन्थ में फिर मैं फेल हो गया सारे सब्जेक्ट्स में सिक्स मंथली में। फिर फाइनल एग्ज़ाम्स प्री बोर्ड में सारे सब्जेक्ट में फेल हो गया था टेंथ में।
हम्म। हम्म।
प्रिंसिपल ने पापा को बुला के कहा था कि भाई देखिए आपका तो नाम खराब करेगा ही करेगा, हमारे स्कूल का भी नाम खराब करेगा।
नहीं, लेकिन मैं ये, ये सीधा सवाल में आ जाता हूँ, जो बात का जिक्र आप रेगुलर करते हैं अपने शोज जहाँ पे भी करते हैं पूरे हिंदुस्तान में, आप जहाँ पे भी जाते हैं वहाँ पे आप एक डिप्रेशन फ्रस्ट्रेशन की बात करते हो।
जी। जी जी जी।
तो ये लड़का, ये विजय, जो बचपन से फ्रस्ट्रेशन देखता आ रहा है, जो बचपन से फेलियर देखता आ रहा है, जो स्कूल में भी फेल हो जाता था, तो ऐसा क्या हुआ कि जब ये प्रैक्टिकल प्रोफेशनल लाइफ में फेल होना हो गया तो फिर दारू शुरू कर दिया।
जी। जी। हाँ।
फेलियर का तो एक्सपीरियंस था, ये तो ये तो ये तो वो बंदा करता है जो ज़िंदगी में पहली बार फेलियर का जो फेस करता है।
जी। गिर रहा हो।
तो हुआ क्या, क्योंकि अपने आप को संभाल नहीं पाया, या तो ये फेलियर इतनी बड़ी थी स्कूल में तो वो फेल होना तो बहुत मेरे हिसाब से शौक लगता होगा।
उल्टा था। स्कूल में जब भी मैं फेल हुआ तो उसमें कभी मुझे अपनी काबिलियत पे शक नहीं हुआ।
हाँ।
मुझे पता था कि मैंने क्या गलती की है, उसको सुधार के मैं कर सकता हूँ और हर बार किया मैंने।
हाँ। हम्म।
लेकिन जब ज़िंदगी के इम्तिहान में फेलियर पहली बार मिला और वो भी ऐसा फेलियर जहाँ पर मैंने ये इमेजिन किया था शुरू से ही कि मैं फ़ौजी ही हूँ, मेरे अंदर फ़ौजी बनने के सारे गुण हैं और मुझे तो वो हाथों हाथ लेके चले जाएंगे।
हम्म। हम्म।
वो इंसान इस सोच के साथ तकरीबन पंद्रह साल जिया है और पंद्रह साल के बाद जब वो सपना टूटता है तब मुझे नहीं पता था कि इसको इसका सुधार कैसे करें, क्योंकि सिक्स मंथली में फेल होने के बाद फाइनल एग्जाम आते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें फेल होने के बाद दूसरा मौका ज़रूर मिलता था, पर मुझे ये नहीं पता था कि उस दूसरे मौके में मैं कैसे आगे बढ़ पाऊँ, कैसे पास हो पाऊँ। और उसने जो है मेरे अंदर सेल्फ डाउट पैदा कर दिया बहुत ज़्यादा।
हम्म। ओके।
और दूसरी जो ख़राब चीज़ हुई वो ये थी, खैर शराब तो एक था ही, आ, उस लड़कपन में एक रिबेल अंदर एक विद्रोही पैदा होने लगा था।
हाँ।
लड़कपन में जो कि नहीं था, जो 18 साल की उम्र के बाद से पैदा होना शुरू हो गया था।
हम्म।
उस विद्रोही ने भी बहुत बुरा किया हमारे साथ कि उस फेलियर को एक्सेप्ट नहीं किया उस विद्रोही ने, और
हम्म। विद्रोह अपने आप से था।
अपने आप से और अपनी परिस्थितियों से। शायद आ, मैं एक्सेप्ट नहीं कर पाया। जो हमारी आ, जो हमारा बचपन बीता, थोड़ा सा आ, हालात कमतरी थी, चीज़ें नहीं उतनी अच्छे से अवेलेबल थी, तो मैं उसका दोष ऊपर वाले को और अपने शायद पेरेंट्स को भी देता था, जबकि ये बहुत गलत चीज़ थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैंने किया ये।
हम्म।
और ये इस सोच के साथ जब आप आगे बढ़ते हैं तो सिर्फ नेगेटिविटी लेके आगे बढ़ते हैं, और वो नेगेटिविटी आपको अंदर से खोखला करती है।
उस दौर की बात करेंगे, वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का। દર્શક મિત્રો, વિરામ બાદ બીજા તબક્કાની વાતો કરીશું વિજયજી સાથે। बनाओ, क्योंकि उस गोल अगर आपका अचीव नहीं हुआ तो हो सकता है कि फ्रस्ट्रेशन, तो ये गोल वाली थियरी शायद यहीं पे कहीं डिस्टर्ब करेगी लोगों को।
बिल्कुल नहीं, गोल होना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको दिशा मिलेगी।
हम्म। વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં। विजय जी, ब्रेक से पहले हमने जो बात किया कि एक आपको टारगेट बनाया था लाइफ में, गोल बनाया था कि मुझे तो फौज में ही जाना है, तो ये थोड़ा मैं हटके बात लेके आता हूँ।
जी।
कई मोटिवेशनल स्पीकर, कई ऐसे लोग जो इंस्पायर करने के लिए या तो ट्रेनिंग भी ऐसा देते कि अपनी लाइफ में गोल बनाओ।
हम्म, हम्म।
क्या विजय जी का इस इंसिडेंट के बाद, अपने जीवन में हुए इस हादसे के बाद, क्या विजय जी ऐसा कह सकते हैं कि जीवन में कभी किसी को गोल मत बनाओ, क्योंकि उस गोल अगर आपका अचीव नहीं हुआ तो हो सकता है कि फ्रस्ट्रेशन, तो ये गोल वाली थियरी शायद यहीं पे कहीं डिस्टर्ब करेगी लोगों को।
बिल्कुल नहीं, गोल होना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको दिशा मिलेगी।
हम्म।
पर इस बात का एहसास भी कहीं ना कहीं, या हमको इस बात को समझना और समझाना बहुत ज़रूरी है कि असफलता मिलेगी।
हम्म।
उस गोल की प्राप्ति के लिए जब आप निकलेंगे तो असफलता मिलेगी, उस असफलता को अपने ऊपर एक सवालिया निशान न बनने दिया जाए।
हम्म।
और दूसरा, हमें सक्सेस के पीछे भागना बंद करना पड़ेगा। हमें यह समझाना पड़ेगा कि ये गोल है, यहां आप खड़े हो, ये आपका रास्ता है, यहां तक पहुंचने के लिए इस रास्ते पर रोज दिन प्रतिदिन शिद्दत के साथ चलना जरूरी है।
हम्म। हम्म।
जब आप शिद्दत के साथ चलोगे बिना ये अपेक्षा किए कि हम पहुंच के क्या होगा क्या नहीं होगा, तो आप पा ही जाओगे गोल। और अगर नहीं पाओगे तो मैं एक चीज़ कहता हूं कि ये भी कहीं ना कहीं कोने में दिमाग के रखना चाहिए, the importance of letting go. अगर सब कुछ ही मिल जाएगा ज़िंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे, कुछ अधूरी ख्वाहिशें ही तो जीने का मज़ा देती हैं। तो कभी-कभी कुछ चीज़ों का न मिलना, some things in life are meant not to be.
इस फ्रस्ट्रेशन के दौर में आपने बताया कि आप नशे के उस दुनिया में चले गए थे जहां अपने आप को भी भूल गए थे, मेरे साथ क्या होगा वो सोचा भी नहीं आपने।
एक लेवल से ऊपर जाने के बाद कभी सुसाइडल थॉट भी आया होगा।
ये जो पूरे छः साल बिताए मैंने शराब पीते हुए, ये सुसाइडल थॉट्स के साथ ही बिताए। मेरे अंदर इतनी साहस नहीं थी कि मैं एक दिन जाकर अपने आप को ख़त्म कर लूँ। तो मैंने शराब में वो माध्यम ढूंढा। मैंने कहा, ये एक अच्छा ज़रिया है ख़त्म करने का कि मज़ा भी आएगा और मज़ा करते करते ख़त्म भी हो जाएंगे। शायद एक्सप्लिसिटली इस बात को मुखर रूप से किसी से नहीं कहा सिवाय एक दोस्त के। एक ही दोस्त है मेरा जिससे मैंने ये बात एक बार खुल के बहुत नशे में कही थी और वो रात भी मुझे अच्छे से याद है कि पी पी के यार इसी तरह ख़त्म हो जाएंगे, अब तो कुछ बचा ही नहीं। तो ये जो पीना चल रहा था, इसके पीछे खुद को ख़त्म करने का एक मकसद था। तो एक्सेप्टेंस इतनी कम हो गई थी कि सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड पे चल पड़े थे। और किस लिए? सिर्फ एक छोटी सी चीज के लिए।
<clears throat> बंदा कोने में रोया भी होगा बहुत।
बहुत बहुत। पर खुल के अगर रो लिए होते तो शायद ये नौबत ना आती, क्योंकि हम आज तो फिर भी लोग एक्सेप्ट।
अपने आप पे ज़्यादा गुरूर था इसलिए एक्सेप्ट नहीं कर पाते थे या लोगों को नहीं बता पाते थे। अपने आप को इस तरह से एस्टाब्लिश कर दिया था सोसाइटी में, या तो फैमिली ने भी इस तरह से एस्टाब्लिश कर दिया था आपको, तो इस वजह से खुल के फैमिली के सामने भी नहीं आ पा रहे थे, कुछ ऐसा था?
दो चीज़ें हैं सर। एक तो मेरे परिवार ने जो मेरी परवरिश करी वो बहुत खूबसूरत परवरिश करी। जो कुछ कमियां आई हैं वो मेरे अपने ही अपनी ही कमियों से लाई गई चीज़ें हैं, क्योंकि मेरे परिवार ने कभी नहीं कहा कि ना रो, उन्होंने कहा तुम्हें दुख है, तुम्हें कोई परेशानी है, आओ हमसे शेयर करो। और ये वो लोग कह रहे हैं जो दसवीं पास भी नहीं है। मेरे पेरेंट्स बहुत पढ़े लिखे नहीं हैं, पर वो बहुत इवॉल्व थे, उनकी सोच बहुत इवॉल्व थी। और शायद वही एक फ्रस्ट्रेशन वो भी और था कि मैं उनके लिए कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, जो मुझे और धकेल रहा था नेगेटिविटी की तरफ। पर जो ओवरऑल माहौल था, जहाँ पे हमें ये बताया जाता था कि मर्द को दर्द नहीं होता और men are not suppose to cry, इस ये सोसाइटल थॉट, सोसाइटी का एक आ, हमारे हमको एक सोच दी हुई थी, उस सोच के साथ हम बड़े हो रहे थे, तो हमने कभी डिस्कस ही नहीं किया, कभी हमने किसी से कहा ही नहीं, कभी हम डॉक्टर के पास गए नहीं, कभी हम काउंसलर के पास गए नहीं, ये बताने के लिए कि साहब हमारे अंदर इतना कुछ ज्वालामुखी चल रहा है, इसको शांत करिए। चले गए होते तो शायद कुछ फ़र्क पैदा हो जाता। तो ये सब कमी हमारी ही थी।
ये डिस्टर्बेंस में बाहर आने के बाद अपने आप पे वापस वो लेवल का भरोसा कब आया?
जी।
जब पहला कुछ ब्रेक मिला या तो तारीफ सुनी आपके बारे में, एमबीए एमबीए छोड़ दो, लेकिन ये ग्लैमरस लाइफ में जब आए, क्या सबसे खुशी और अपने आप को जो अंदर बैठा हुआ था विजय, उसको जवाब दिया कि देख विजय तूने ये भी कर दिखाया, वो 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 वाली कौन सी मोमेंट थी?
जी जी। जी। आ, वो कर दिखाए वाला मोमेंट तो मुझे नहीं याद पड़ता, पर वो मोमेंट जिसने बदल दिया, वो मोमेंट अस्पताल में आया।
जहाँ पर लंबी बीमारी के बाद कुछ ठीक होने लगी चीज़ें तो मुझ कुछ कुछ चलाया गया थोड़ा सा। और जब चलाया गया और खिड़की के पास ले जाया गया तो कुछ पच्चीस दिन बाद मैंने सूरज की रोशनी देखी और उस रोशनी ने पता नहीं कैसे मेरी सोच बदल दी। मैं उस दिन पहली बार मैंने एहसास किया कि मैं कितना गलत कर रहा था अपने साथ और अपने साथ साथ अपने अपनों के साथ। और वो जो एक यूरेका मोमेंट जिसकी आप बात कर रहे हैं, वो वही मोमेंट था।
ओके।
उसने मुझे कहा कि नहीं, कुछ भी गलत नहीं हो रहा है तुम्हारे साथ। तुमने तुमने एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी से एमबीए कर लिया है, तुमको कैंपस से एक नौकरी मिली हुई है, लोग तरसते हैं इसके लिए। All you need to do is कि जाओ और अपने, अपना आ, आ, पूरे पोटेंशियल के साथ उसको जस्टिफाई करो। वो जो मोमेंट था उसने लाइफ बदल दी और वहीं से फिर फिर उसके बाद मैंने कुछ नहीं सोचा। फिर जो अपॉर्चुनिटी आती गई उनको मैं लेता गया। जैसे कि ये अपॉर्चुनिटी उस इंसिडेंट के दो या ढाई साल बाद आई, जहाँ मेरे दोस्त आनंद की दोस्त ने मुझसे कहा कि तुम्हारी आवाज़ अच्छी है। मैंने कहा नहीं, मैं गा नहीं पाता हूँ। और तब मैं सरकारी नौकरी कर रहा था, तो उन्होंने कहा चलो हम दिखाते हैं क्या होता है। और वो स्टूडियो में ले गई और मैंने कहा हाँ ये ये है मेरी ज़िंदगी उनतीस साल की उम्र में, ये मेरी ज़िंदगी है, ये मुझे करना है। पर वो मैं इसीलिए कर पाया क्योंकि उस एक दिन उस सूरज की रोशनी ने मेरा थॉट प्रोसेस बदल दिया।
Okay <clears throat> Vijay ji voice over की दुनिया में एंटर तो हो गए थे लेकिन मशक्क़त तो बहुत थी वहाँ पे भी।
जी जी। आज भी है।
हाँ आज भी है।
जी।
खुल के क्योंकि मुझे पता है कि आप जो भी बताएंगे खुल के ही बताते हैं। चिट्ठियाँ भी बहुत चलती है सिफारिश भी बहुत चलती है। कई बार ऐसे भी लोग होते हैं कि आपको लगता है कि ये बंदा इससे अच्छा मैं परफॉर्म करता हूँ फिर भी मुझे मौका नहीं मिला। तो क्या इस दुनिया में भी ऐसा है कुछ?
मैंने आज तक वॉइस ओवर की दुनिया में ये नहीं महसूस किया है।
हम्म।
जितनी आप कोशिश करते हैं, जितना आप में कुव्वत और माद्दा और टैलेंट है, उसके हिसाब से आपको काम मिलता रहता है।
मिल जाता है।
थोड़े बहुत लोगों के प्रेफरेंसेस होते हैं, वो वो सबके साथ हो सकते हैं। मेरा
एक ग्रुप ग्रुप होता है एक सिंडिकेट होती है <clears throat> Normally ऐसे वर्ल्ड में।
जी जी। हमने नहीं महसूस किया है। वॉइस वॉइस ओवर वर्ल्ड में तो बिल्कुल सिंडिकेट्स को नहीं महसूस
Okay quality matters
quality matters. आप उनका काम सही वक्त पर उनको करके दे रहे हो, उनको उसी से मतलब है और किसी चीज़ से मतलब नहीं। और प्लस वो जिस तरह का काम चाहते हैं, अगर आप वो कर पा रहे हो तो वो आपको काम देते हैं। एक कंफर्ट लेवल ज़रूर होता है, उसको ब्रेक करने में टाइम लगता है।
हम्म।
आपका कंफर्ट लेवल किसी के साथ है तो मैं सडनली आके आपसे कहूँ कि आप मेरे साथ काम करना शुरू करो तो वो मुश्किल है। तो वो हर इंडस्ट्री में है, वो इसमें भी
और फाइन रोकेंगे। अगेन वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का। अंतिम તબક્કાની વાતો વિજયજી સાથે। आपके शो में मैंने हिसाब से बहुत ही कम जिक्र हुआ है।
जी जी।
क्या हुआ था? लव मैरिज या अरेंज मैरिज और कैसे हुआ?
मीटिंग अरेंज थी, पहली मीटिंग, और हमने उनको देखा, हमने हाँ ये ठीक।
हम्म हम्म।
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. ચલો आ जाते हैं उस વિજય जी को સુનને કે લીએ.
<laughs> जी।
દર્શક મિત્રો, મને ખ્યાલ છે કે સતત આઠ આઠ સોળ મિનિટથી આપ આ બધી વાતો સાંભળો છો, પરંતુ આપને સાંભળવું છે એ બિગ બોસ વાલો અવાજ. शुरू वहीं से करते हैं।
शाम छह बजे अतिथि में सोलह मिनट के बाद विजय विक्रम सिंह ने अपनी आवाज के जरिए अपना परिचय दिया।
बहुत अच्छा। विजय जी, ये जो ऑडिशन हुआ था तो कितने लोग थे वहां पे बिग बॉस में?
जी जी। नहीं, कोई कोई लोग नहीं थे। इसका प्रोसेस ये हुआ था कि एक मेल आया था कि हम दूसरी आवाज़ ढूंढ रहे हैं शो के लिए, नरेटर की आवाज़, तो आप अपनी सीडी भेजिए।
हम्म
तो मैं सीडी लेके खुद गया और देकर आया और ढाई महीने तक उसके बाद कुछ नहीं आया।
हम्म
तो मुझे लगा चला गया, नहीं है, नहीं बुलाएंगे।
हम्म
सडनली ढाई महीने बाद उन्होंने कहा कि वो आ जाइए, आपका ऑडिशन करना है। तो उस सीडी का जो प्रोसेस था उसमें से शायद उन्होंने कुछ आवाज़ें सेलेक्ट करी और उनको एक स्टूडियो में बुलाया ऑडिशन के लिए। लेकिन मैं जब गया था तो कोई नहीं था। तो I am sure सबके लिए अलग अलग स्लॉट्स उन्होंने बांधे होंगे। सिर्फ दो लोग थे, एक साउंड इंजीनियर और एक क्रिएटिव बंदा, नीरज नाम था उनका, है नाम है उनका। और बस अगले दिन फ़ोन आ गया कि आ जाइए, पैसे की बात कर लेते हैं। बाद में पता चला कि तीन लोगों को शॉर्टलिस्ट किया गया था, जिसमें यह था कि जो सब जिसका पैसे का मामला सेट हो जाएगा उसको ले लेंगे।
वक्त बताते बताते अपना वक्त बदल दिया।
इससे अच्छा इंट्रोडक्शन मैंने नहीं सुना है।
ये मेरे हिसाब से वक्त के साथ जितने लोग जुड़े हैं ना, मैंने देखा है, मैंने हरीश भिवानी जी का भी इंटरव्यू किया था, वो भी मैं समय हूँ, तो उन्होंने भी उनका समय बदल डाला था।
जी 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 जी।
और आप भी नहीं नहीं नहीं, तो आपने भी जो वक्त,
पिछले आ, मैं पाँच छः साल से इंटरव्यूज दे रहा हूँ, ये पहली बार है जो किसी ने इस तरह की बात, कमाल की बात है, इतना खूबसूरत तरीके से किसी ने नहीं बताया है।
Thank you. Okay, बाद में बात के शो खत्म होने के बाद बात करेंगे बाकी सारी। ये ये आदमी है ना, वॉइस ओवर आर्टिस्ट हो या तो अगर एक्टिंग करता है, अपने आप को बदलने के लिए उससे खुद मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि एक बार एक वॉइस ओवर सेट हो जाता है।
जी जी जी।
आपने शायद एक इंटरव्यू में राजेश कावा के साथ भी बताया था जो एक्टिंग और वॉइस ओवर के बारे में, कि वॉइस ओवर आर्टिस्ट अच्छा एक्टर बने ऐसा नहीं हो सकता है, अच्छा एक्टर ज़रूरी नहीं है <clears throat> तो, लेकिन वॉइस ओवर आर्टिस्ट खुद भी एक वॉइस ओवर जो उसका इतना पॉपुलर हो गया या तो हैबिचुअल हो जाता है, बार बार नहीं शो के लिए तो चलो एक दो घंटा शायद आपने शूट कर लिया, लेकिन जहाँ पे भी जाते हैं यही डायलॉग बुलवाने के लिए आपसे लोग ज़रूरत करते कि पता यही बार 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 बोले, तो अंदर एक बैठ जाता है, ये एक पैटर्न बैठ जाती है, उसको दूर करने के लिए भी आपको बहुत ही मेहनत करनी पड़ती होगी।
जी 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 जी। ज़रूरी नहीं, जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। रोज़ करनी पड़ती है, रोज़ अपने आप को बताना पड़ता है कि ये तरीका नहीं है। तो अपने अंदर के जो आ, जो हमारी असली बोलने बोलचाल की भाषा है, कई बार उस पैटर्न को ब्रेक करने के लिए हम दूसरे एक्सट्रीम में जाते हैं कि शुद्ध भाषा से एकदम थोड़ी मिक्स लैंग्वेज जो जैसे मैं कनपुरी अंदाज, आओ भैया कहाँ जा रहे हो, हैं आ गए, अच्छा ठीक है।
हम्म।
हम कभी कभी घर पे भी ये, और मेरी बेटी कहती है पापा ये नहीं प्लीज़, ये क्या कर रहे हो आप, she is not use to, उसको नहीं आदत है, लेकिन वो मैं करता रहता हूँ और अपनी बेगम के साथ तो बहुत करता हूँ, गुस्सा भी होती है लेकिन उनको पता है कि मैं क्यों कर रहा हूँ।
राइट।
तो वो ये जो है ये रोज़ का प्रयास है उस पैटर्न को तोड़ने का, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो वो पैटर्न इतना स्ट्रांग हो जाता है कि आप नहीं तोड़ सकते उसको।
हम्म। फैमिली मैन में कैसे एंट्री हो गई? क्योंकि वो वॉइस ओवर आर्टिस्ट के साथ अचानक ये एक्टिंग करना भी ये कैसे?
वॉइस के ही वजह से मुकेश छाबड़ा जी ने मुझे बुलाया था उनकी फिल्म की हीरोइन संजना सांगी को ट्रेनिंग देने के लिए, क्योंकि वो भी वॉइस ओवर करने वाली थी उस फिल्म के अंदर।
हम्म। हम्म।
और बातों बातों में उनको पता चला मैं थिएटर भी करता हूँ, तो बोले थिएटर करते हो तो आए क्यों नहीं? मैंने कहा थिएटर तो मैं आवाज़ के लिए करता हूँ।
हम्म।
बोले अच्छा फिर ऑडिशन करोगे? मैंने कहा कर लेंगे। ऑडिशन लिया, अगले दिन बोला हाँ भाई फैमिली मैन के डायरेक्टर से मिल लो, फाइनल हो गया है। तो वो आसान था, वो पहला पहला कदम जो है बहुत आसान था, उसके बाद मुश्किलें आई।
अच्छा। हाँ, यस।
फिर जब शूट शुरू हुई तो मुझे समझ में आया कि अगर अभिनय, मज़ा आने लगा। मैंने कहा ये तो, जैसे मुझे वॉइसिंग का एक्सीडेंटली पता चला, एक्सीडेंटली पता चला कि मेरे अंदर एक अभिनेता छुपा हुआ है जो कुलबुला रहा है।
ओके। हम्म।
तो मैंने कहा नहीं अब इसको तो सीरियसली करना पड़ेगा। फिर मैंने ट्रेनिंग शुरू करी और अब जब भी मौका मिलता है कोई ना कोई वर्कशॉप कर लेता हूँ अभिनय की, क्योंकि ये समझ में आ गया है कि it's a continuous journey. आप ये नहीं कह सकते कि मैंने सीख लिया है अभिनय एक स्कूल से एक साल, अब मैं अभिनेता हो गया। अभिनय अभिनय जो है वो ज़िंदगी भर का एक एवोल्यूशन का प्रोसेस है। तो वो वहाँ से शुरुआत हुई और अब चलती रहेगी।
ओके, आपने गुड़िया के बारे में बताया, अपनी गुड़िया के बारे में, बिटिया के बारे में, फैमिली के बारे में आप बहुत कम बताते हो।
जी जी जी
आपके शो में मैंने हिसाब से बहुत ही कम जिक्र हुआ है।
जी जी।
क्या हुआ था, लव मैरिज या अरेंज मैरिज और कैसे हुआ?
मीटिंग अरेंज थी, पहली मीटिंग, और हमने उनको देखा, हमने कहा हाँ ये ठीक है।
हम्म हम्म।
उन्होंने हमको देखा, उन्होंने कहा ये क्या है? <laughs> उन्होंने मना कर दिया था, गीतांजलि ने बिल्कुल मना कर दिया था। वो तो हम पीछे पड़े रहे फिर, और पीछे उनके नहीं पड़े रहे, उनके मुझे पता था कि हाँ नहीं, उनके पिताजी और पिताजी ख़ास तौर पे, मैंने कहा कि इन तक पहुंचने का रास्ता पिताजी ही हैं, तो उनको फ़ोन करते, कुछ नहीं हाल चाल लेते थे।
हाँ। रिलेटिव्स।
एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ जयपुर में तो फ़ोन करके पूछ लिया आप कैसे हैं, ठीक हैं कि नहीं हैं। तो उनको लगने लगा कि ये लड़का ठीक है।
केयरिंग नेचर है।
हाँ, तो ये बात धीरे धीरे उन तक पहुंचती रही, तो सवा साल बाद उन्होंने फाइनली हाँ कर दी। उनको हमने कभी परेशान नहीं किया इस चीज़ के लिए।
तो ये ऑफिशियल ही रिश्ता लेके गए थे या तो रिश्ता आया था?
जी जी, ये मैट्रिमोनियल साइट के थ्रू मुलाकात हुई थी, उसके बाद फिर हमने इसको आगे बढ़ाया।
क्या ऐसी क्या बात है कि वो आपको बार बार कहते हैं, कौन सी बात पे ज़्यादा टोकते हैं कि यार विजय ये तो आपको बदलना पड़ेगा, ये ये बात गलत है।
मेरी कुछ आदतें बड़ी ख़राब, मैं बहुत भूल जाता हूँ, मैं बड़ा खोया रहता हूँ और इस बात से वो बहुत परेशान रहती हैं।
हम्म।
वो एक टिपिकल थोड़ी सी मतलब ये एक्सक्यूज़ भी है मेरा और ये फैक्ट भी है कि एक आर्टिस्टिक माइंडसेट होता है ना कि थोड़ा सडनली आप गुम हो। वो बेचारी तीन बार बोल देती हैं ये काम करना है, ये काम करना है, मैं मतलब आया इधर से वो निकल गया, फिर आधे घंटे बाद आती हूँ वो काम हुआ, मैंने कहा कौन सा काम।
हाँ। <laughs>
तो इससे बड़ा परेशान रहती हैं।
हाँ।
और हमारी जो बेटी है वो भी थोड़ा सा इसी फितरत की, अपनी दुनिया में मस्त रहती है एकदम, और मुझे उसको देख के इतनी खुशी होती है।
अच्छा।
मैं कहा ये है ज़िंदगी, ऐसे ही होना चाहिए बच्चों को।
राइट।
उनको बड़ी तकलीफ होती है कि अरे ऐसे प्रैक्टिकल नहीं है, मैंने कहा नहीं ठीक है निकल जाएगा।
वॉइस ओवर आर्टिस्ट आरो और वॉइस मॉड्यूलेशन के लिए कंटिन्यू फोकस उनका वही होता है कि वॉइस मॉड्यूलेशन के ऊपर। तो वॉइस मॉड्यूलेशन की प्रैक्टिस मेरे हिसाब से सिंगिंग में भी बहुत ही, क्योंकि अच्छा वॉइस ओवर आर्टिस्ट अच्छा सिंगर भी होता है ज़्यादातर। कोशिश तो कभी की होगी आपने गाने की?
नहीं, इस मामले में मेरा शुरू से ही एकदम क्लियर था कि अगर कोई सर पे गोली भी रख दे तो मैं गोली खा लूँगा, गाना नहीं गा पाऊंगा, क्योंकि गा ही नहीं सकता, सुर का स भी नहीं पता है मुझे। तो सुरीला तो मैं नहीं हूँ, पर मेरे रियाज मैं वॉइस के लिए ज़रूर करता रहता हूँ। और वॉइस का सबसे इंपॉर्टेंट रियाज है सांस का, ब्रेथ, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, ब्रीदिंग का रियाज, उच्चारण का रियाज, वो मैं करता रहता हूँ।
ओके।
और फिर आ, दिन के किसी और हिस्से में उसी उच्चारण को जिसको मैं शुद्ध कर रहा हूँ उसको भ्रष्ट करने का भी रियाज करता रहता हूँ।
ये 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 करियर बनाने के लिए, क्योंकि अभी मेरे हिसाब से बहुत सारे लोग जो देखते होंगे अभी, जो यूथ है या तो बहुत सारे लोग ऐसे कि जो इस इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, तो करियर कैसा है, क्या इस आने के लिए क्या करना चाहिए उन्हें, थोड़ी टिप्स आपकी।
करियर में आने के लिए सबसे ज़रूरी ये है ये समझना कि बहुत मुश्किल है। कई लोग इस करियर में या एक्टिंग करियर में इसलिए आना चाहते हैं क्योंकि लगता है ये तो आसान है, this is an escape route, it is not. रोज़ का स्ट्रगल है, रोज़ का रिजेक्शन है, रोज़ कई बार जलील होना पड़ता है। तो अगर आना है तो बहुत ही पैशनेट हैं तभी आप आइए, बहुत मेहनत कर सकते हैं तभी आप आइए। और एक बार अगर सोच लिया और ये डिसाइड कर लिया और ये एनालाइज कर लिया कि हाँ मेरे अंदर स्किल सेट है। देखिए पैशन होना एक अलग चीज़ है और स्किल सेट, तो मैं हमेशा कहता हूँ कि मैपिंग करिए your passion and your skill set, कि हाँ I am passionate about it and I have the skill set, तब तो ठीक है, तब आप मेहनत करिए। और कोई रॉकेट साइंस नहीं है, अपने हुनर पे काम करिए, स्टूडियोज़ को अप्रोच करिए, चैनल्स को अप्रोच करिए, काम मिलता है। इतने सारे ज़रिए हो गए हैं काम मिलने के आजकल, स्टोरी टेलिंग है, ऑडियो बुक्स हैं, डबिंग है, रेडियो स्टेशन में काम है, तो काम बहुत है।
हम्म।
लेकिन तभी कर पाएंगे आप जब आप इस चीज़ के लिए एकदम स्ट्रांगली अंदर से बिलीव करते हो कि मेरे अंदर है वो टैलेंट और मैं कर लूँगा।
ओके, <clears throat> कोई एक फ्रेंड के साथ वाला ऐसा कोई हादसा बताइए जो आज तक बहुत कम लोगों को बताया है, क्योंकि ये शो जाना जाता है। मेरे, मेरे हिसाब से आपने आपकी लाइफ में जो, अ, घटना हुई थोड़ी ये जिससे आप उभर कर आ गए बाहर, लेकिन कई बात ऐसी भी होगी जो शायद बहुत कम लोगों को बताई होगी या तो नहीं बताई होगी, क्योंकि ये शो जाना जाता है अंतरंग बातों अतिथि माँ, इसका टैगलाइन है।
जी जी जी।
तो कुछ अगर शेयर करना चाहे ऐसी बात।
देखिए, दो लोगों के साथ मैंने लाइफ में बहुत इनजस्टिस किया है। एक मेरा परिवार, माँ बाप ख़ास तौर पर, मेरा भाई और मेरा मित्र जो बहुत ऊंचे ओहदे पर है इस समय, और ये सारे वो लोग हैं जिनकी वजह से आज मैं जीवित हूँ। तो माँ बाप से तो मैंने माफ़ी मांग ली और उन्होंने तो कभी जिक्र भी नहीं किया, वो दोस्त भी कभी जिक्र नहीं करता। लेकिन हाँ, आ, कई बार उस दोस्त के साथ उस दौर में जब मैं शराब पीता था, बहुत ही इमेच्योर बिहेवियर किया है मैंने, गैर जिम्मेदाराना बिहेवियर किया है उसके साथ, और उसका कभी-कभी दुख होता है मुझे। मैंने आज तक जिक्र नहीं किया उससे ना। वो अगर वो फ़ोन नहीं करता तो मैं ज़िंदा नहीं होता। अगर वो फ़ोन नहीं करता अस्पताल में, संजय गांधी पीजीआई में, तो मुझे एडमिट नहीं किया जाता और मैं शायद दम तोड़ देता, क्योंकि पीजीआई के अलावा कोई अस्पताल नहीं था जो जिसके पास वो फैसिलिटीज़ थी कि मुझे ज़िंदा रख पाए। तो माँ बाप ने तो जो सहा, उनके लिए तो मैं कर ही रहा हूँ, वो प्रायश्चित मैं आज तक और ज़िंदगी भर करता रहूँगा, वो फिर भी कम पड़ेगा। उस दोस्त के लिए शायद मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा, नाम नहीं ले सकता, लेकिन आ, वो आ, कभी मौका लगा तो
इस स्क्रीन से अगर कुछ कहना चाहे तो नाम दिए बिना।
आ, हाँ, कभी कुछ कर पाए, अब मुझे लगता नहीं मैं उसके तुम्हारे लिए कुछ कर पाऊँगा, लेकिन कभी कुछ कर पाया तो ज़रूर अपने उन छोटी छोटी गलतियां जो करी हैं तुम्हारे साथ, वो उसको ज़रूर करेक्ट करना चाहूँगा। कैसे करूँगा मुझे नहीं पता, शायद बुढ़ापे में जब हम लोग साथ होंगे तो कुछ ऐसा कर लेंगे। तो
Thank you so much Vijay ji हमसे बात करने के लिए। <clears throat> દર્શક મિત્રો, આ હતી વાત વિજય વિક્રમસિંહ સાથેની. મેં શરૂઆતથી જ કોશિશ એવી કરી છે કે અત્યાર સુધી જેટલા પણ ઇન્ટરવ્યૂઝ આપે એમના જોયા હશે એનાથી કંઈક અલગ રીતે ઇન્ટરવ્યૂ કરવાનો, કારણ કે બધી જ ઘણી બધી વાતો એવી છે જેમના અલગ અલગ, અ, ઇન્ટરવ્યૂઝની અંદર આપે યુટ્યુબ પર જોયા હશે. અમારી કોશિશ હતી કે આજે એક અંદરથી એવી વાતો આપની સમક્ષ લાવીએ જે કદાચ પહેલી વાર કહેવાતી હોય અને કદાચ અમે અમુક અંશે સફળ પણ થયા છે. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી રજા આપશો. Thank you so much, thank you so much again.
मैं बहुत कम ऐसा होता है कि मेरे पास शब्द नहीं होते हैं। शब्दों से ही मैं अपनी रोटी चला रहा हूँ, स्क्रिप्टेड और अनस्क्रिप्टेड दोनों तरह के शब्दों से। पर आज मेरे पास वाकई शब्द नहीं है, क्योंकि जिस तरह का इंटरव्यू मैंने अतिथि पे दिया है, मैं इतना भावुक कभी नहीं हुआ। मैं कैसे अभी अपने को रोक पा रहा हूँ ये मैं ही जानता हूँ। तो शब्द नहीं है मेरे पास वाकई। दिल जिसे कहते हैं ना कि बिना कुछ किए दिल खोल दिया उन्होंने हमारा, बहुत अच्छा लगा और शायद आज बहुत हल्का भी फील कर रहे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद।